सुजाता रसोई की गर्मी में खड़ी होकर काम कर रही थी कि तभी उसकी सास विमला जी रसोई में आई और चिल्लाते हुए बोली, बहू, हज़ार बार मैंने तुमसे कहा है कि घर में घूंघट लेकर रहा करो, लेकिन तुम तो मेरी बात सुनती ही नहीं हो। इतना कहकर सुजाता की सास ने उसका घूंघट खींच कर लंबा कर दिया और गुस्से में तमतमाते हुए कहने लगी, अपना मुँह दिखा दिखाकर लड़कों को रिझाती हो और उसके बाद कहोगी कि कोई मुझे छेड़ रहा है। सुजाता सन्न रह गई और कहने लगी, माँ जी, आप क्या बोल रही हैं? मैं अपना चेहरा दिखाकर किसको रिझाती हूँ? तब सुजाता की सास कठोरता से बोली, तुमने कल मुझे क्या कहा कि मेरा छोटा बेटा पवन तुम पर बुरी नज़र रखता है, वह तुम्हें इधर उधर छूता है। मैंने तुम्हें समझाया ना कि तुम घूंघट लेकर रहो, लेकिन देखो आज भी तुम रसोई में बिना घूंघट के काम कर रही हो। अगर तुम्हारे सर पर घूंघट नहीं टिकता है तो बोल दो, मैं तुम्हारा चेहरा ही बिगाड़ देती हूँ। तब देखती हूँ कि अपना बदसूरत चेहरा कैसे नहीं छुपाती हो तुम। घूंघट लेते हुए तुम्हें मौत आती है? तुम्हारा पति भी बाहर रहता है तो किसके लिए इतना बनाव श्रृंगार करके अपना चेहरा दिखाती रहती हो? अब इस पर अगर मेरे बेटे ने जरा सा मज़ाक मस्ती में कुछ कह दिया तो भी तुम उसके चरित्र पर उंगली उठाने लगती हो। सुजाता तड़प उठी और अपना घूंघट खींच कर पीछे करते हुए कहने लगी, मम्मी जी, ये आप क्या बोल रही हैं? अभी घर में देवर जी नहीं है और इतनी गर्मी है, रसोई में मैं घूंघट लेकर काम कैसे करूँगी? ऊपर से आप यह मुझ पर कैसा इल्ज़ाम लगा रही हैं कि मैं अपना चेहरा दिखाकर लड़कों को रिझाती हूँ? अरे, आप देवर जी को भी तो समझा सकती हैं कि वह जरा मर्यादा में रहा करें। सुजाता की सास ने एक ज़ोर का तमाचा उसके चेहरे पर जड़ते हुए कहा, तेरा दिमाग खराब हो गया है। मर्द ऐसे ही होते हैं, औरतों को ही अपनी मर्यादा में रहना चाहिए। मेरे बेटे की कोई गलती नहीं है। अब तुम इतना श्रृंगार करके अपना चेहरा उसे बार बार दिखाओगी तो वह तो हँसी मज़ाक करेगा ही ना। इसलिए मैं कहती हूँ कि तुम घूंघट लेकर रहा करो, फिर देखना वह तो तुम्हारी ओर नज़र उठाकर भी नहीं देखेगा। सुजाता को धमकाकर वह रसोई से बाहर चली गई। सुजाता अपमान की पीड़ा से छटपटा उठी और सोचने लगी कि अगर मैं चेहरा छुपा कर रखूँगी तो क्या देवर की बुरी नज़रों से बच जाऊँगी? उसकी आँखों से झरझर आँसू बहने लगे और वह सोचने लगी कि उसका देवर उसके साथ इतना गलत कर रहा है, फिर भी उसकी सास अपने बेटे को समझाने की बजाय उसे ही चेहरा छुपाने के लिए कह रही है। खैर, उसका पति सूरज भी काम करने के लिए शहर गया हुआ था। उस समय मोबाइल का जमाना भी नहीं था। गाँव में केवल मुखिया जी के घर पर फोन था। वहाँ पर सप्ताह में एक बार सूरज फोन करता था तो वहाँ भी विमला जी ही जाकर उसका हाल चाल ले लेती थी। सुजाता पढ़ी लिखी भी नहीं थी जो चिट्ठी लिखकर अपनी परेशानियों के बारे में अपने पति को बता पाए। वह धैर्य से इंतज़ार करने लगी, क्योंकि दो महीने के बाद उसका पति छुट्टियों में घर आने वाला था। उसने सोच लिया था कि वह अपने पति को सब कुछ बताएगी और उसे कहेगी कि मुझे भी अपने साथ ही लेकर चलो, या फिर जब तक शहर में रहने का इंतज़ाम नहीं हो जाता है तब तक मुझे मायके पहुँचा दो, क्योंकि इस घर में वह बिल्कुल भी सुरक्षित महसूस नहीं कर रही थी। फ़िलहाल तो सास के कहे अनुसार वह घूंघट लेने लगी थी, लेकिन फिर भी उसके देवर पवन की हरकतों में कोई सुधार नहीं आया था। वह रसोई में काम करती रहती थी और पवन पीछे से उसे छूकर निकल जाता था।
जब वह अपने देवर को खाना वगैरह देने जाती थी तो कभी कभार उसकी कलाई पकड़कर खींचने की कोशिश करता था। सुजाता का तन बदन सुलग कर रह जाता, लेकिन वह कुछ बोल नहीं पा रही थी, क्योंकि सास को कुछ बोलते ही वह उसे ही डांटने लगती थी कि तुम्हें पति के बिना यहाँ मन नहीं लग रहा है, इसलिए यहाँ से भागने के लिए मेरे छोटे बेटे पर उंगली उठा रही हो। सुजाता को समझ नहीं आ रहा था कि वह अपनी पीड़ा किससे कहे। इधर दिन पर दिन पवन की हिम्मत बढ़ती ही जा रही थी। एक दिन ऐसे ही सुजाता की सास मुखिया जी के घर पर कोई कीर्तन हो रहा था, वहाँ पर गई हुई थी। विमला जी शाम को प्रसाद लेकर घर आई तो घर का दरवाज़ा भीतर से बंद नहीं था, वह हैरान रह गई। उन्हें बहू पर बहुत गुस्सा आया कि इस तरह वह दरवाज़ा खुला छोड़कर कैसे रह सकती है। वह चिल्लाते हुए कहने लगी, बहू, यह क्या है? दरवाज़ा खुला क्यों छोड़ रखा है तुमने? लेकिन बहू ने कोई जवाब नहीं दिया। विमला जी बहू के कमरे में गई तो वहाँ पर बहू नहीं थी। फिर विमला जी ने सोचा कि वह रसोई में होगी, लेकिन वह रसोई में भी नहीं थी। धीरे धीरे करके विमला जी ने पूरा घर छान मारा, लेकिन वह कहीं भी दिखाई नहीं दे रही थी। तब विमला जी परेशान हो गई। उन्होंने आस पड़ोस के लोगों से बहू के बारे में पूछना शुरू कर दिया, लेकिन किसी को पता नहीं था कि वह कहाँ है। तभी उनका छोटा बेटा पवन साइकिल दौड़ाता हुआ घर आया और उसने साइकिल को आँगन में पटकते हुए कहा, देख लो माँ, तुम्हारी बहू मुझ पर उंगली उठाती थी और आज खुद वह किसी आदमी के साथ भाग गई है। यह सुनकर विमला जी स्तब्ध रह गई और कहने लगी, ये तू क्या बोल रहा है बेटा? तो पवन कहने लगा हाँ माँ, मैंने खुद अपनी आँखों से देखा है, वह शहर जाने वाली बस में किसी आदमी के साथ बैठ रही थी। यह सुनकर विमला जी का चेहरा क्रोध से तमतमा उठा और वह कहने लगी, आखिर इस करम जली ने अपने लक्षण दिखा ही दिए ना, तभी ये घूंघट लेने से इनकार करती थी। ज़रूर इसका कोई यार आता होगा इसके पास, शादी से पहले ही इसका कहीं चक्कर चल रहा होगा। खैर, सूरज को उन्होंने चिट्ठी लिखवाकर सारे हालातों के बारे में बता दिया था। सूरज घर आ चुका था। उसे बहुत दुख हो रहा था कि उसकी पत्नी ने ऐसा किया। फिर भी उसे यकीन नहीं हो रहा था कि वह ऐसा कर सकती है। सूरज गहरे अवसाद में जा चुका था। वह ना तो किसी से कुछ बात करता था और ना ही ठीक से खा पी रहा था। उसकी इस हालत को देखकर विमला जी दिन रात सुजाता को कोसती रहती थी। एक रात विमला जी सोई हुई थी। तभी उन्हें पायल की छमछम की आवाज़ सुनाई दी और रसोई से कुछ खटर पटर की आवाज़ आने लगी। वह सोचने लगी कि मेरी रसोई में कौन है। वह उठकर रसोई में आई तो वहाँ पर उन्हें कोई दिखाई नहीं दिया। तभी अचानक से उन्हें ऐसा लगा जैसे आँगन में कोई भागता हुआ जा रहा है। उन्होंने आँगन में झाँक कर देखा तो उन्हें दिखाई दिया कोई औरत घूंघट लिए हुए घर के पीछे की ओर भाग रही थी। विमला जी सोचने लगी, कोई चोर होगा जो औरत का भेष धरकर घूंघट की आड़ में भाग रहा है। उन्होंने तुरंत ही आँगन में से एक मोटा डंडा उठाया और दबे पाव घर के पिछवाड़े पहुँच गई। घर के पिछवाड़े एक पुराना सा स्टोर रूम था। स्टोर रूम से पायल की छमछम की आवाज़ आ रही थी। उन्होंने दरवाज़ा खोला तो सामने का नज़ारा देखकर उनकी चीख निकल गई, क्योंकि सामने एक औरत हवा में झूलती हुई दिखाई दी। तभी वो आकृति नीचे उतरी और कहने लगी, माँ जी, पहचाना मुझे? मैं आपकी बहू सुजाता। विमला जी के हाथों से डंडा छूटकर गिर पड़ा।
और वह भयभीत सी पीछे की ओर हटने लगी। सुजाता दर्द भरे स्वर में बोली, माँ जी, मुझसे डरिए मत। देखिए, मैं कहीं भाग कर नहीं गई हूँ। मैं यहीं हूँ और यहाँ नहीं भी हूँ, क्योंकि अब मैं इस दुनिया में हूँ ही नहीं। याद है, आपने कहा था कि बहू घूंघट लो तो मेरा बेटा तुम पर बुरी नज़र नहीं डालेगा। लेकिन देखिए ना, मेरे घूंघट लेने के बावजूद आपके बेटे ने ये क्या किया मेरे साथ? विमला जी डर के मारे थर थर कांपते हुए बोली, बहू, मैं तुम्हारी आवाज़ पहचान सकती हूँ, लेकिन तुम्हारे साथ यह सब कैसे हुआ? सुजाता रोने लगी। उसके रुदन में कुत्तों की भौंकने की आवाज़ शामिल होकर माहौल को और भी डरावना बनाने लगे। विमला जी के दिल की धड़कनें तेज हो गई थी। उन्हें तो यकीन ही नहीं हो रहा था कि वह जो भी देख और सुन रही थी वह सब सच है। सुजाता का रुदन थोड़ा शांत हुआ तो वह गंभीर आवाज़ में बोली, अम्मा जी, उस दिन जब आप कीर्तन में गई थी तो पवन घर आया। मैं रसोई में दोपहर का खाना बना रही थी। रसोई में आते ही उसने मुझे पीछे से दबोच लिया। मैं उसकी पकड़ से छूटने के लिए छटपटाने लगी, लेकिन उसने मुझे ज़मीन पर पटक दिया और सबसे पहले उसने मेरे दोनों हाथ बाँध दिए, फिर उसने मेरे दोनों पैर बाँध दिए। उसके बाद उठाकर वह मुझे अपने कमरे में ले गया और उसने मेरे साथ ज़बरदस्ती की। मैं दर्द और आंसुओं के समंदर में डूब गई थी। उसके बाद उसने तकिए से मेरा मुँह दबाकर मुझे हमेशा हमेशा के लिए शांत कर दिया। लेकिन मेरी आत्मा तड़पती रही। मुझे इंसाफ चाहिए माँ जी। मैंने तो घूंघट लिया था, फिर भी पवन की नीयत में खोट क्यों आई माँ जी? विमला जी का डर गायब हो चुका था। अब उनकी आँखों में खून उतर आया। वह कहने लगी, पवन ने कितनी घटिया हरकत की। मैं तो सोच भी नहीं सकती थी कि मेरा बेटा ऐसा कर सकता है। मुझे माफ़ कर दो बहू। मैंने हमेशा तुम्हें ही डांट फटकार कर रखा कि अपना चेहरा ढक कर रहो। इसके बदले मुझे अपने बेटे को समझाना चाहिए था कि तुम औरतों की इज़्ज़त करो। सुजाता रोते हुए बोल पड़ी हाँ अम्मा जी, लोग हमेशा लड़कियों को सही तरीके से रहने की सलाह देते हैं। उसके साथ ही अगर हर माँ बाप अपने बेटे को यह सिखाएँ कि लड़कियों की इज़्ज़त करो, उनके साथ बदतमीजी मत करो तो शायद और भी बेहतर होता। विमला जी कहने लगी, बहू, मैं तेरे अपराधी को सजा दिलवाऊँगी। सुजाता बोली, अम्मा जी, उसने मेरी लाश को गाँव के पीछे वाले तालाब में फेंका है। विमला जी अपने आँसू पोंछ कर उठ खड़ी हुई और कहने लगी, बस, मैं अभी उसकी अकल ठिकाने लगाती हूँ। वो तुरंत ही घर पहुँची। उनके दोनों बेटे सोए हुए थे। विमला जी ने सूरज को जगाकर सारी बात बताते हुए कहा कि तू जाकर पुलिस को बुला कर ला। सूरज तुरंत ही पुलिस को बुलाने के लिए चला गया। पुलिस ने आकर तालाब से सुजाता का शव बरामद कर लिया था। जब पुलिस ने कड़ाई से पूछताछ की, तब पवन ने अपना अपराध स्वीकार कर लिया। विमला जी ने उसे ज़ोर का तमाचा मारते हुए कहा कि वह तेरी भाभी थी नालायक और शायद गलती मेरी ही थी कि मैंने तुझे नहीं सिखाया कि औरतों की इज़्ज़त कैसे की जाती है। खैर, अब जो होना था वह तो हो ही चुका था। एक गलत सोच के कारण पूरा परिवार ही बर्बाद हो चुका था। सूरज को भी बहुत अफसोस हो रहा था कि उसकी माँ ने सही समय पर सुजाता की बात क्यों नहीं सुनी। खैर, अपराधी को सजा मिलते ही सुजाता की आत्मा वहाँ से चली गई थी। दोस्तों, वैसे तो ये बस एक काल्पनिक कहानी है, लेकिन दोस्तों, इस कहानी से यह सीख मिलती है कि हमेशा औरतों को ही मान मर्यादा में रहने का पाठ पढ़ाने की बजाय मर्दों को भी यह समझाना चाहिए कि उन्हें औरतों के साथ किस प्रकार का व्यवहार करना है, तब शायद इतने अपराध नहीं होंगे। आपके क्या विचार हैं? कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और मेरी लिखी हुई और नई कहानियों के लिए Katha Sanchay चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। धन्यवाद।